अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो आज आपके सामने missing number का एक बेहतरीन क्वेश्चन लेकर हाजिर हुआ हूँ। बहुत ही इंटरेस्टिंग पज़ल है ये। तो देख सकते हैं आपके सामने एक आ, मतलब क्वेश्चन है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के ज्योमेट्रिकल फिगर्स दी गई हैं और उनके अंदर कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं और एक नंबर मिसिंग है। लगाना है कि ऐसे क्वेश्चंस कैसे सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही चैलेंजिंग क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो और आपको करने के लिए इसको मैं 10 सेकंड का वक्त देता हूँ, फिर मैं इसको सॉल्व करके आपको बताऊँगा। तो चलिए, आपके पास 10 सेकंड का वक्त है, सोचिए ज़रा कि ऐसे फिगर वाले क्वेश्चंस कैसे सॉल्व किए जा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं इसका आपको बताता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए आपको थोड़ा सा हटके सोचना पड़ेगा। इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के शेप्स दिख रहे हैं आपको अलग-अलग। तो पहले इन सारे जो डिफरेंट शेप्स दिख रहे हैं उनको आप एक साथ कर लो। जैसे ट्रायंगल एक साथ कर लिए, सर्कल एक साथ कर लिए, स्क्वायर्स एक साथ कर लिए। अब इनके अंदर लॉजिक लगाने की कोशिश करिए कि क्या हो रहा है। जैसे कि मैं अगर पहली रो में देखूं ट्रायंगल्स वाले को, अगर मैं इनके सारे नंबर को सम कर दूं, फोर प्लस इलेवन प्लस एटीन, तो इनका सम बनता है थर्टी थ्री, थर्टी थ्री बनता है। क्या ये लॉजिक मेरी दूसरी रो यानी कि सर्किल में लग सकती है क्या? तो देखूं फाइव प्लस ट्वेल्व प्लस सिक्सटीन बिल्कुल लगेगी, ये भी होता है क्या थर्टी थ्री, थर्टी थ्री। अगर ये पैटर्न सही है तो भाई ये, ये लॉजिक मेरी फर्स्ट रो में भी लग गई, सेकंड में लग गई, तो थर्ड में भी लगेगी। तो थर्ड में मैं अगर जोड़ूं तो एट प्लस नाइनटीन प्लस जो missing number है उसको मैं एक्स ले लेता हूँ, ये बराबर होना चाहिए कितना,
थर्टी वन के बराबर होना चाहिए।
तो यहाँ से एक्स बराबर कितना आ जाएगा मेरा सिक्स, एक्स बराबर मेरा कितना आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। तो आंसर मेरा क्या आया, missing number जो था वो सिक्स है, ठीक है। इक्वेशन को सॉल्व करके हम निकाल लेंगे। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। पहले हमने सारी सेम फिगर को अरेंज किया, फिर उसमें लॉजिक लगाई और अपना आंसर निकाल लिया। तो आपको ये कैसी लगी पज़ल? अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ही वीडियो देखने के लिए।